बच्चो आज हम काब्वी की जो सर्वोत क्रिष्ट विधा है गर्द्य काब्वी में आज हम निबंध पर चर्चा करेंगे और निबंध कार हैं स्री जैनेंद्र कुमार जी स्री जैनेंद्र कुमार को मनो वैज्ञानिक कथाधारा का प्रवर्तक माना जाता है प्रेम चंद्रोत्तर उपन्यासकारों में इनका विशिष्ट इस्थान है वे उच्च कोट के निबंध कार भी थे जैनेंजी का जन्म दो जन्वरी 1905 को अलीगड उत्तर प्रदेश के कौड़ियाग गंज गाउं में हुआ आपके पिता का नाम स्री प्यारेलाल और माता का नाम स्रीमती रमादेवी था दुर्भाग्य से जन्म के दो वर्ष बाद इनके पिता जी का निधन हो गया जैनेंजी की जो प्रारंभिक सिक्षा है वो हस्तिनापुर के जैन गुरकुल में हुई वहीं इन्होंने दस्वी की परिक्षा हुत्तिर्ण की और इसके बाद उच्च सिक्षा के लिए कासी हिंदू भिश्विध्याले में प्रवेश लिया बच्चो उस समय अस्वहयोग आंदोलन चल रहा था वो अपनी च्यरम सीमा पर था तो गांधी जी के अस्वहयोग आंदोलन का प्रवाव जैनेन जी पर भी बहुत पढ़ा तो अस्वहयोग आंदोलन से प्रेडित हो करके उन्होंने बीच में अपनी पढ़ाई छोड़ दी और गांधी जी के साथ अस्वहयोग आंदोलन में सामिल हो गए जैनेंग्र जी महात्मा गांधी से बहुत प्रभावित हुए और गांधी जी के जीवन दर्षन का प्रभाव उनकी रचनाओं में भी देखा जा सकता है हिंदी में प्रेम चंद के बाद सबसे महत्वपूर्ण कठाकार के रूप में प्रतिश्थित हैं जैनेंगर जी इनका आउदान अत्यंत व्यापक और बैविद्धिपूर्ण है कठाकार होने के साथ साथ आपकी जो पहचान है अत्यंत गंभीर चिंतक और निबंधकार के रूप में भी है आपकी प्रभावी साहित सेवा के फलस्वरूप भारत सरकार ने सन 1971 में पद्म भूशन अलंकरण से अलंकृत किया और सन 1989 में साहित एक आदमी सम्मान से आप सम्मानित हुए और हिंदी का बहुत बड़ा दुर्भाग्य रहा कि सन 1990 में जैनेंद्र जी पंचत्त्त में बिलीन हो गए जैनेंजी ने उपन्यास, कहानी, निबंध, अनुबाद और संपादन कई छेत्रों में किर्टिमान स्थापित किया है उपन्यासों में बहुत ही प्रसिद्ध है इनका परख उपन्यास जो सन 1929 में प्रकाशित हुआ था और 1935 में सुनीता उपन्यास जो है प्रकाशित हुआ और त्याग पत्र जो है 1937 में प्रकाशित हुआ इसी प्रकार से कल्यानी उपन्यास जो है हिंदी संसार में बहुत ही प्रसिद्धी पाया जिसका प्रकाशन जो है 1949 में हुआ और विवर्त विवर्त का 1913 में और सुखदा यह भी 1913 में प्रकाशित हुआ था और व्यतीत यह भी 1913 में प्रकाशित हुआ तीन तीन उपन्यास उन्होंने एक साल में दिये और जैवर्धन जो है 1956 में प्रकाशित हुआ इसी प्रकार से कहानी संग्रह जो है फांसी 1929 में वातायन 1930 में नीलम देश की राजकन्या 1933 में और एक साल बाद एक एक साल में एक रात 1934 में मतलब एक एक साल में इतना अधिक इन्होंने साहित जगत में काम किया है कि प्रति वर्ष इनका एक नेक उपन्यास या कथा संकलन पाठकों के सामने आता रहा दो चिडिया 1935 में पाजेब बहुत ही प्रसिद्ध कथा संकलन है जो 1942 में प्रकाशित हुआ और जैसंध जो है 1949 में इसी प्रकार जैनेन जी के जो निबंध संकलन है जिने हिंदी संसार की अमूल निन्नी दिमाना गया है प्रस्तुत प्रस्ण 1936 में प्रकाशित हुआ और जड की बात 1945 में और पूर्वोदय प्रकाशित हुआ और यह और निबंध संकलन आया सोच विचार और काम प्रेम और परिवार यह प्रकाशित हुआ और यह और वे 1924 में प्रकाशित हुआ इसी प्रकार से रातों दिन जैनेंजी स्रिजन में लगे रहते थे उन्होंने बहुत अच्छे ग्रंथों का अनुबाद भी किया है अनुदित ग्रंथों में जैसे मंदाकिनी नाटक कानुबाद उन्होंने 1935 में किया था प्रेम में भगवान कहानी का 1937 में पाप और प्रकाश नाटक 1923 में और आपने संपादन भी किया है अनेक विद्वानों को संजो करके साहित चैन ये उनईसों क्यामन में एक निबंद संकलन आया विशार वल्लरी निबंद संकलन जो है 1933 में ही प्रकाशित हुआ इस प्रकार हम देखते हैं कि जैनेंद्र जी ने गद्य साहित्य में अद्भुत लेखनी चलाई है और इन्होंने गद्य साहित्य जगत में कीर्टिमान इस्थापित किया है जैनेंद्र कुमार जी का जो सबसे बड़ा योगदान है हिंदी गद्य के छेत्र में तो गद्य के निर्मान में इन्होंने हिंदी गद्य का नए ढंग से स्रिजन किया भाषा के इस्तर पर जैनेंद जी के द्वारा की गई तोड़ फोड ने हिंदी को तरशने का अमरित पूर्ण कारी किया है हिंदी को एक पारदर्शी भाषा और भंगीमादी एक नया तेवर दिया आज के हिंदी गद्ध पर जैनेंदर जी की अमिट शाप है बच्चो आपके पाठिक्रम में उनका सुप्रसिद्ध निबंध बाजार दर्शन ये उत्क्रिष्ट विचारात्मक निबंध का उदारण है बाजार दर्शन निबंध पर चर्चा करने के पूर्व यह जान लेना आवश्यक है कि निबंध है क्या आप निबंध प्रारम भी कक्षाओं से ही पढ़ रहे हैं लेकिन निबंध को आपने कभी पारिभासित नहीं किया है तो थोड़ा सा संचेप में उसे हम समझ लें कि वास्तों में निबंध जो है गद्य लेखन की एक सशक्त विधा है निबंध सब्द नि और बंध से बना है जिसका अर्थ होता है अच्छी तरह से बना हुआ निबंध किसी विशे पर बिचार प्रकट करने की कला है इसमें ज्ञान विचार और व्यक्तित्तों का अध्भुश्ण संगम होता है निबंध में से जाता है मूलता- चारतरह के होते LAUGHTER आत्मक निबंध भावात्मक निबंध भावात्मक निबंध साहतिक या आ लोचन प्रसण करें बाजार दर्शण बाजार दर्शन जैनेन जी का एक महत्तुपूर्ण निबंध है जिसमें गहन वैचारिक्ता और साहित सुलब लालित्य का मनि कांचन सयोग देखा जा सकता है यह निबंध उपभोगता बात और बाजार की मूल अंतरबस्त को समझने में बेजोड़ है आज आप देख रहे हैं बढ़ता हुआ उपभोगता बात बहुत पहले इस निबंध को लिखा था जैनेन जी ने लेकिन आज यह बढ़ता हुआ उपभोगता बात जो है हमारे आँखों के सामने है लेखक ने उधारन के द्वारा इस पस्त किया है लेखक केक मित्र मामूली सी बसुलेले बाजार गए परन्त बाजार की जगमगाहट देखकर वे अनेक चीज़ें लेकर के आ गए और सारा दोस्ट अपनी पत्नी पर मढ़ दिया होता है ऐसा जैसे आप जब बाजार जाते हैं तो वहां मने बाजार की जो जगमगाहट है विग्यापन के उद्देश से जो दूकानदार है या जो पूर्त करने वाला व्यक्ति है जो सामग्री की पूर्त करने वाला दूकानदार है वह अपनी दूकान को सजा कर रखता है तो वहां की जगमगाहट देख करके ब्यक्ति जो है अनेक प्रकार की चीजें खरील लेता है और चूंकि उनकी पत्नी उनके साथ गई थी उनके मित्र की उन्होंने सारा दोस उन पर जड़ दिया लेखक के उसारे सारा दोस केवल पैसे की गर्मी का है उनकी पत्नी का नहीं कुछ लोग बुध्य और स्रैयम से काम लेते हुए पैसा को जोड़ कर ही गर्व का अनुभू करते हैं दो तरह के बेखत हुए एक बिना सोचे समझे खर्च करने वाले और एक ऐसे होते हैं जो पैस बाजार से कुछ भी न ले और वे अपनी परचेजिंग पावर के हिसाब से खुश हैं इस प्रकार के भी भोगतावाद के शिकार हैं आप देख रहे हैं कि आज के समय में बाजारवाद का जो प्रभाव है वह हमें चतुर्दिक दिखाई देता है तो लेखक एक मित्र ने सबहसे हिसं परिंदो विए बाजार की चकाचोंद को ही दोशी माना है जो लोक इस चकाच चंद के सिकार हो जाते हैं वे बुरी तरह फंसकर अपना ही नुक्षान कर बैचते लेखक का एकमित्र बाजार की चका चौध में इस प्रकार फंच गया कि दिन भर बाजार घूमने के बाद भी कोई वस्तु खरीद ही नहीं पाया इसका कारण उसने लेखक को बताया कि सभी कुछ उसे पसंद आया किन्त वह कोई एक दो वस्तु ही लाता तो अन्य वस्तुओं को उसे छोड़ना पड़ता और कुछ भी छोड़ना नहीं चाहता था इफले वह कुछ खरीद नहीं पाया इस तरह से आप भी जब बाजार जाते हैं तो एक मांशिक्ता भीक्तिं की बनती है इसका लेखक ने यह अर्ठ निकाला कि यह हमें अपनी आवशिक्ता का पता नहीं है तो हम यह ने नहीं ले पाएंगे कि हमें क्या खरीद इसलिए ब्यक्ति को अपनी आवस्य था के संबंद में चिन्तन कर लेना चाहिए और खोब शोच विचार करके भाजार जाना चाहिए. अब बाजार का जो जादू है उस समंद में लेखक का मानना है कि बाजार का जादू खाली और भरी जेब दोनों पर होता है जो खाली जेब है जिसके पास पैसे नहीं है और जिसकी भरी जेब है इन दोनों पर भी बाजार का जादू बराबर बराबर पढ़ता है यदि जेब खाली है और मन भरा हुआ नहीं है तब भी बाजार अपनी ओर खीचता है यदि जेब भरी है तो आप खड़ी दारी खुब करेंगे परंत ब्यर्थकी अनावस्यक निरर्थक जिसकी उपयोगिता नहीं है उस वस्त को भी आप क्रेकर लेंगे अन्तता हुआ आपके सुख की तुलना में दुखदाई अधीक होगी लेखक की मान्यता है कि आपको बाजार तभी जाना चाहिए जब आप निर्णे ले चुके हों कि आपको क्या खरीदना है इससे ब्यक्ति बाजार की चकाचाउन से अपने आपको बचा पाएगा अन्यता उस चकाचाउन में फंस करके वह अपनी जेब खाली करके आएगा लेखक जो है जीवन को स्रेश्टता से जीने की कला मानता है कि जीवन जो है अच्छे ढंग से जीना एक बहुत बड़ी कला है लेखक के अनुसार ब्यक्ति अपने मन को नियंत्रित कर जीवन के सभी महत्व पूर्ण नेने सोच समझ करके लेने चाहिए चूंकि बिना सोच समझ करके लिया हुआ नेने जो है वो दुखदाई होता है लेखक ने एक भगत जी का उदाहन दिया भगत जी का उदाहन देते वे लेखक कहता है कि उनका चून इतना लोकप्रिय है कि यदिवे उसे बगत जी निष्च अब समय पर अपने घर से निकलते थे और जब तक उनके चोन की बिक्री से च्छा आने की कमाई हो जाती थी तभी वह चोन बेचते थे फिर इसके वाद में मुफ्त में यी चून बालकों में बाट देते थे भगत जी की जो सबसे बढ़ी विशेषता थी क प्रतेक दिन वो चून ले करके चलते थे और जहां च्छा आना उनको मिला उनकी विक्री छैने की हो गई वहीं अपना चून बेचना बंद कर देते थे और इसके बाद वे जो कुछ चून की पुढिया बस्ती थी वो बच्चों में बार देते थे उन्होंने कभी भी अधिक कमाई की नहीं सोची भगत जी भले ही निरक्षर किंत लेखक उन्हें बिद्वान मानता है भगत जी पढ़े लिखे नहीं थे इसके बाबजूर्द लेखक उन्हें बिद्वान मानता है अब बाजार की सार्थक्ता क्या है मानों के लिए लेखक के विचार से बाजार की सार्थक्ता वही ब्यक्ति दे पाता है जिसे पता होता है कि उसे कब क्या और कितना खरीदना है उसे कब खरीदना चाहिए उसे क्या खरीदना चाहिए और उसे कितना खरीदना चाहिए अनावश्यक वस्तू एं खरीदने वाला ब्यक्ति परचेजिंग पावर के गर्में सैतानी शक्ति और ब्यप अगइस तलिए दिए दैसार के वाल बाजारका पॉशंड मानता हूए अब आपको निबंध का शारांश मेंने बताया अब आईए इस पर प्रस्ण कैसे उठते हैं ये सब सुनने के बाद वास्तों में बाजार का जो जादू है वो चड़ता है उतरता है तो मानों पर उसका क्या प्रभाव पड़ता है लेखक का मानना है कि बाजार का जादू चड़ने पर मनुस्य उसकी और उसी प्रकार से खिचा चला जाता है जिस प्रकार से चुंबत लोहे की और खिचा जाता है अगर वह खरीदने को मजबूर हो जाता है अगर वह बाजार चला गया अब बाजार का जादू अगर चड़ गया है उस पर तो वस्तुओं की उपयोगिता का पता चलने पर मनुस्य के स्वाहिमान को ठेश पहुशती है बाजार का जादू उतरने पर मनुस्य को आभास होता है कि जो आराम दायक फैंशी बस्तुओं उसने खरीदी थी वे सब जो हैं आराम देने की अपेक्षा उसे दुख पहुँचाती है बीच में जम्मैं बाजार दर्शन पर चर्चा कर रहा था तो परचेजिंग पावर की चर्चा मैंने की थी यह है क्या परचेजिंग पावर का अर्थ है पैसी की वह पावर जिससे महगी से महगी बस्तुओं खरीश सकते हैं मौल की संस्कृती सामान ने बाजार और हाट की संस्कृत सभी परचेजिंग पावर से चलते हैं जो माल की संस्कृती में लगभग सभी प्रकार की बस्तुएं एक ही इस्थान पर उंची से उंची कीमत में मिल जाती हैं ग्राहक भी धनाडिवर के लोग होते हैं धनी होते हैं अतावे महगी कीमत पर भी सामान खरीदने को तयार हो जाते हैं इसलिए परचेजिंग पावर का असली रूप तो माल में ही दिखाई देता है अब आपने इतनी बातें जान ली तो निश्चित रूप से आपकी समझ में आ गया होगा कि ये बाजार दर्शन है क्या वास्तों में बाजार दर्शन से लेखक का आशय है कि बाजार के बारे में विवरण जैसे बाजार में क्या-क्या मिलता है बाजार लोगों को क्यों आकर्शित करता है बाजार के आकर्शन से बचने के क्या-क्या उपाय है बाजार के गुण दोसों का वर्ण बाजार के ला यह सब वाजार्थ दर्सन में सम्मिली थे यह भाजारू पन से क्या तातपर है के कि भाजारू पनласт परियों कपट बढ़ाने से रथात शब्भाव की कमी के कशल आदमी जो है परसपर भाई मित्र एवं परोसी तक को भूल जाता है मनुश्य सभी के साथ कोर्य को एक ग्रहकर जैसा ब्योखार करता है बाजारूपन के कारण मनुश्य को केवल अपना फाइदा दिखाई देता है इससे सोसर की भावना बढ़ती है जो विक्रेता है वो ना अपने भाई को पहचानता नमित्र को पहचानता नप सम्मंदियों को पहचानता अब अभी चर्चा के दौरान कि हमने आपको बताया था कि लेखक जो है अर्थ शास्त्र को अनीती शास्त्र कहता है क्यों बहुत ही महतुपूर्ण प्रशना है यह लेखक की मान्यता है कि जो कैपिटलिस्तिक अर्थ शास्त्र अर्थात पुंजीवादी अर्स्तात्र जो धन को अधिक से अधिक बढ़ाने पर बल देता है मायावी है चली है और अनितिपूर्ण है कारण बाजार का जो मूल दर्शन है आव सिक्ताओं की पूर्ति करना है यदि इस लक्ष को छोड़ कर व्यापारी धन कमाने की होड में लग जाए हैं तो बाजार का जो असली लक्ष है वो नष्ड हो जाता है यह बाजार के नाम पर जो भटकाओ है ग्राहक को आव س्यक्ता की बस्तु उचित दाम पर देने के बजाय अगर पैसा कमाना लक्ष रख लिया जाएँ तो बाजार का जो असली लक्ष है वह पूरा ही नहीं होता कि पैसा कमाने का लक्ष बैसा बना लेता है तो ब्यापार में कपट बढ़ता है छल बढ़ता है ब्यापारी ग्राहक lists o करके भी अपना लाब कमाना चाहता है इससे सोशन की सुरुवात होती है अताहिये अनीति पूर्ण ऐसे पुंजीवादी बाजार से मानुवी प्रेम भाई चारा तथा सौहार्द जो है वो समाप्त हो जाता है सभी लोग ग्राहक और विक्रेता बनकर रह जाते हैं पुंजीवादी अर्थ शास्त्र के कायनी बाजार में फैंसी चीजों का प्रशलन बढ़ता है लोग बिना आवश्यक्ता के ही उसके रूप जाल में फंज जाते हैं इसलिए लेखक ने उसे मायावी कहा है अब एक प्रश्ण और बनता है खाली मन और भरी जेव यह क्या है लेखक की मान्यता है कि खाली मन तथा भरी जेव मन में किसी निश्चित वस्त को खरीदने की इच्छा का नहोना और बस्त की आवश्यक्ता का नहोना परन्तु जब जेवें भरी रहती हैं या जेवें भारी होती हैं तो ब्यक्ति आकर्शन के बसीभूत होकर बस्तुएं खरीदता है इससे बाजार वाद को बढ़ावा मिलता है बाजार दर्शन के आधार पर पैसे की व्यंग सक्ति क्या है वास्तों में लेखक का म मानना है कि पैसे की व्यंग शक्ति से ताद पैसे की अधार पर स्वयं को ही या स्रेष्ट समझना पैसा ही हींता और स्रेष्टता का एहसास कराता यही पैसे की ब्यंग सक्ति है अपनी त्रे सक्ति को दिखाकर खरीदार स्वयम को उंचा सिद्ध करता है इसलिए वह बाजार से बिना जरूरत के धेर साला सामान खरीद करके ले आता है लेखक ने बाजार दर्सन निवन्ध में उन सारी बातों को आपके सामने रखा है कि बाजार जाते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो बाजार जाते समय हमें ध्यान रखना चाहिए कि हम बिना किसी जरूरत के वहां न जाये पहली बात अगर आपकी ज़रूरत नहीं है अगर आपको कुछ खरीदना नहीं है तो आप बाजार बिलकुल मत जाएए और आप जाएंगे तो ललचाई निगाहों से उसे देखेंगे आपके मन में लालच आएगी कि कास हम भी इसे खरीद पाते तो आप अगर बाजार नहीं जाएंगे तो आपके मन में लालच नहीं आएगा मान लीजिए आप गए भी तो लल्चाई निगाहों से उसे न देखें लेखक के सब्दों में वहां खाली मन न जाएं मन आपका भरा रहें अभी हमने चर्शा के दौरान भगजी का उलेख किया था भगजी बाजार को सार्थक और समाज को कैसे सांत कर रहे हैं यह बाजार दर्शन पाठ में इसे बहुत अच्छे डंग से लेखक ने समझाया है वास्तों में भगजी बाजार को सार्थक और समाज को सांत कर रहे हैं इस तरह से क्यूंति समय पर चूरन बेशने के लिए निकलते हैं पहली बात कि उनका समय निशचित च्छे आने की कमाई होते ही बचे-चूरं को बच्यों में मुफ्त बार देते हैं सबसे पहले तुनका उद्देश से जो है केवर च्छा आना कमाना है और च्छा आने में उनका परिवार का जो ब्याइभार है वो पूरा हो जाता है बाजार में जीरावा नमक खरीते हैं सभी का अभिवादन करते हैं बाजार के आकरशन से दूर रहते हैं और अपने चून का ब्यावसाइक तवर पर उत्पादन नहीं करते हैं तो इस प्रकार बाजार जरशन से हमें शिक्शा मिलती है कि हम बाजार तभी जाएं जब आवश्यक्ता कोई बशह इच्शा हो और यहां और आप सी holle अंता हम बसेदा की सूची बना लें कि हमें क्या-क्या क्रे करना हैं हमारे लिए क्या-क्या महत्वून सामकरी है और वहां से आप करे करके लेकर आएं अनावस्यक बस्तों की खरीददारी न करें तो इस प्रकार यह विशार आत्मक निबंद हिंदी संसार में बहुत ही उत्कृष्ट कोट का बन पड़ा है